Hello guys, welcome back to your YouTube channel JK exam insights पे आपका बहुत स्वागत है। ये मैं 3rd वीक ऑफ जुलाई के CURRENT AFFAIRS स्टार्ट करने वाला हूँ इस सेशन में। दो, पहले दो वीक्स के मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो ये 3rd वीक के होंगे, ठीक है। आई होप आपको CURRENT AFFAIRS अच्छे से समझ आ रहे होंगे। मैं काफ़ी ईजिली एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ, मतलब वही रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होती है जो एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। तो सबसे पहले prime minister Modi has inaugurated the international cooperation and convention centre, जिसका नाम है रुद्राक्ष, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसको इनॉग्रेट करा है और ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये लोकेटेड है वाराणसी में। और ये जो, अ, international cooperation and convention centre Rudraksh जो बनाया गया है, ये जापानीज असिस्टेंस के साथ बनाया गया है, ठीक है। जापानी, जापान ने, अ, असिस्ट करा है इंडिया को इसे बनाने में, ठीक है। तो इसका लोकेशन पूछा जा सकता है या इसका नाम पूछा जा सकता है कि इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है रुद्राक्ष और लोकेशन है वाराणसी। और कौन सी कंट्री ने असिस्ट किया है इंडिया को, उसका नाम है जापान, ठीक है। तो नेक्स्ट, अ, इंपॉर्टेंट, अ, CURRENT AFFAIR जो है वो बात कर लेते हैं। अभी हाल ही में 15 जुलाई को सेलिब्रेट किया गया था वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे, ठीक है। हर साल 15 जुलाई को हम ये दिन मनाते हैं और इस दिन का नाम है वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे, ठीक है। और इस बार का इसका थीम था reimagining youth skills post pandemic, ठीक है। Reimagining youth skills post pandemic, कि पैंडमिक के बाद हम किस तरीके से यूथ के स्किल्स को ima-, री इमेजिन कर सकते हैं, किस तरीके से उनको प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है, किस तरीके से उनको बिल्ड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट एक और इम्पोर्टेंट जो खबर है, अभी एक रेलवे स्टेशन का नाम चेंज हुआ है। अ, पहले उसका नाम था मांडुआधी रेलवे स्टेशन, इसका नाम अब चेंज करके कर दिया गया है बनारस रेलवे स्टेशन, ठीक है। तो ये अगर पूछा जा सकता है कि किस रेलवे स्टेशन का नाम चेंज करके क्या हुआ है या बनारस रेलवे स्टेशन का पहले नाम क्या था, तो ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और अभी आपको जैसे पता ही है कि ओलंपिक स्टार्ट हो चुके हैं, तो दीपक काबरा ये इंडियन है एक, और ये पहले भारतीय बने हैं जो जिम्नास्टिक्स के जज बनाए गए हैं एट ओलंपिक्स, टोक्यो ओलंपिक्स में, ठीक है। तो ऐसे मतलब जज बनने वाले जिम्नास्टिक्स में ये पहले भारतीय हैं और इनका नाम है दीपक काबरा। तो नेक्स्ट न्यूज़ पे बात कर लेते हैं। अभी 16 जुलाई को अरुणा असफ अली की बर्थ एनिवर्सरी थी। ये हमारी फ्रीडम फाइटर रह चुकी हैं, ठीक है। और इन्होंने तिरंगा होइस्ट किया था 9 अगस्त 1942 को एट गोवालिया टैंक मैदान इन बॉम्बे, ठीक है। अभी इस ग्राउंड का नाम है आज़ाद मैदान। तो इन्होंने वहाँ पे तिरंगा फहराया था 9 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान, ठीक है। और ये दिल्ली की फर्स्ट वुमेन मेयर भी अपॉइंट हुई थी 1958 में, और 1998 में आई थिंक इनको पोस्टथॉमसली भारत रत्न से भी नवाजा गया था, ठीक है। तो ये आप एक बार चेक कर लीजिएगा, बट मैं श्योर हूँ कि 1998 में इनको भारत रत्न भी दिया गया है अरुणा आसफ अली को। तो अभी एक बड़ी ही नई स्टार्ट हुई है, क्या हुआ कि ये थोड़ी लाइन पड़ गई है, सॉरी इसके लिए। तो अभी इंडिया में ग्रेन एटीएम स्टार्ट हुआ है, ठीक है। इससे पहले हम मनी एटीएम यूज़ करते रहे हैं, बट अभी यहाँ पे ग्रेन एटीएम स्टार्ट हुआ है। इससे क्या होगा कि आप वहाँ जाके मतलब ग्रेन्स ले सकते हैं उस एटीएम से जब मर्ज़ी जाके, ठीक है। तो ये कहाँ पे स्टार्ट किया गया है? गुरुग्राम में, गुड़गांव या गुरुग्राम, वहाँ पे इंडिया का पहला grain ATM on a trial basis setup किया गया है, ठीक है। और इसको सेटअप किसने किया है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, ये स्पोर्ट्स के फील्ड से खबर है। बाबर आजम पाकिस्तान के कैप्टन भी हैं और बहुत ही मतलब अच्छे बैट्समैन भी हैं। वो फास्टेस्ट बैट्समैन बने हैं in cricketing world to score fourteen ODI centuries. तो चौदह पहले वनडे शतक लगाने वाले, सबसे तेज़ शतक लगाने वाले वो आ, मतलब बैट्समैन बने हैं बाबर आजम। और उन्होंने ये मतलब फीट एटी फर्स्ट अपनी एटी फर्स्ट इनिंग में कंप्लीट की, ठीक है। एटी वन इनिंग्स में उन्होंने ये चौदह शतक लगाए हैं और ऐसा करने वाले वो फास्टेस्ट बैट्समैन बने हैं इन क्रिकेट। तो नेक्स्ट न्यूज़ है वो थोड़ी डिफेंस, वो डिफेंस से रिलेटेड है। तो इंडियन नेवी ने यूएस से जो मतलब डील साइन की थी for M H sixty R multi role helicopters के लिए, उसके जो पहले दो हेलीकॉप्टर्स हैं वो इंडियन नेवी के पास आ गए हैं, ठीक है। इंडियन नेवी को वो दो पहले दो हेलीकॉप्टर्स मिल गए हैं और ये यूएस नेवी ने प्रोवाइड किया है। ये इंडियन नेवी और यूएस नेवी के बीच में डील थी। और इस हेलीकॉप्टर को जो बनाता है उस कंपनी का नाम है लॉकहीड मार्टिन। बहुत ही फेमस कंपनी है, बहुत ही बड़ी कंपनी है ये यूएस की। एक ये है और दूसरी है बोइंग। तो काफ़ी सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स बनाती है ये यूएस आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के लिए। तो उन्होंने ही इस हेलीकॉप्टर्स को मतलब बनाया है और इंडियन नेवी ने यूएस नेवी से इस हेलीकॉप्टर्स को ख़रीदा है। और पहले दो हेलीकॉप्टर्स इंडियन नेवी को मिल चुके हैं और इसका नाम है M H sixty R multi role helicopters. Next पे चलते हैं। तो अभी सत्रह जुलाई को world day for international justice भी सेलिब्रेट किया गया। World day for international justice सत्रह जुलाई, और इस बार इसका थीम था social justice in the digital economy, ठीक है। तो नई नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। अभी जे एंड के की हाई कोर्ट का नाम चेंज हुआ है गाइस। पहले अभी जब से जब आर्टिकल 370 मतलब रेवोकेट किया गया था, ख़त्म किया, रिवोक किया गया था, तो उसके बाद क्या था कि हमारी हाई कोर्ट को इस नाम से बुलाया जाता था, common high court of UT of J and K and Ladakh. तो ये नाम अब चेंज करके कर दिया गया है high court of J and K and Ladakh, ठीक है। अब इनका नाम है, हमारी high court J and K high court का नाम है high court of J and K and Ladakh, ठीक है। और ये ऑर्डर साइन किसने किया? ये साइन किया ऑर्डर ये president of India Shri Ramnath Kovind ji ने। और इस ऑर्डर का नाम है J and K reorganisation removal of difficulties order twenty twenty one, ठीक है। ये इस ऑर्डर का नाम है। तो ये ऑर्डर भी पूछा जा सकता है किसने ये ऑर्डर मतलब साइन करा, तो उनका वो प्रेसिडेंट ने साइन करा और नाम चेंज होके अभी हो गया है high court of J and K and Ladakh. और जो पहले नाम था वो था common high court of UT of J and K and Ladakh.
ठीक है? तो नेल्सन मंडेला बहुत ही महान व्यक्ति रहे हैं, साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं I think president या प्राइम मिनिस्टर और बहुत ही मतलब फ़ेमस बहुत ही इंटेलेक्चुअल आदमी थे, ठीक है? फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत बड़ा रोल था इनका भी वहाँ पे। तो Nelson Mandela international day 18 July को सेलिब्रेट किया गया और इसका थीम था one hand can feed another ठीक है? One hand can feed another तो अभी क्या किया है गाइस गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने एफडीआई लिमिट बढ़ाई है, ठीक है? एफडीआई होती है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ठीक है? तो जो फॉरेन से मतलब इन्वेस्टमेंट आती है डायरेक्टली इंडिया में तो उसमें एनपीएस एनपीएस है नेशनल पेंशन सिस्टम जो इंडिया का नेशनल पेंशन सिस्टम है, उसमें FDI limit India Indian government ने बढ़ाई है टू सेवेंटी फोर परसेंट पहले थी फोर्टी नाइन परसेंट और अब इसको बढ़ा के सेवेंटी फोर परसेंट कर दिया है, ठीक है? तो ऐसा ही एक क्वेश्चन जब मैं सीडीएस में अपेयर होता था, तब वहाँ पे डिफेंस के रिलेटेड पूछा गया था, ठीक है? तब इंडिया ने डिफेंस की एफडीआई लिमिट भी बढ़ाई थी और उसमें उन्होंने शेयर पूछा था कि इंडियन शेयर कितना रहेगा और जो बाकी कंपनीज़ होंगी उसका शेयर कितना रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, ठीक है? तो ये आप एफडीआई लिमिट का मतलब देख लेना, ध्यान से याद रखना। तो नेक्स्ट खबर पे चलते हैं, वो थी कि फॉर्मर आरबीआई गवर्नर जिनका नाम है बिमल जलान, उन्होंने अपनी एक बुक लिखी है जिसका नाम है द इंडियन स्टोरी. तो बुक्स पे एफ़ कैट वगैरह एस एस सी वगैरह में काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो ये नाम याद रखना, अभी एफ़ कैट आने भी वाला है नेक्स्ट मंथ। तो द इंडियन स्टोरी बुक लिखी है बिमल जलान ने और ये फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रह चुके हैं, ठीक है? आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं बिमल जलान। तो नेक्स्ट बात करते हैं, अभी जुलाई में एक और डे सेलिब्रेट किया गया, इंटरनेशनल चेस डे, ठीक है? ये हम सेलिब्रेट करते हैं बीस जुलाई को। और बीस जुलाई को हम इसलिए इसको सेलिब्रेट करते हैं कि ये फाउंडेशन डे है जो चेस की ग्लोबल बॉडी है ना, जो मतलब जैसे क्रिकेट की आईसीसी है, वैसे चेस की है फीडे, ठीक है? F I D E FIDE, और उसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। 1924 में आज ही के दिन मतलब 20 जुलाई को ये सेटअप की गई थी, 20 जुलाई के दिन। इस वजह से हम हर साल 20 जुलाई को मतलब इंटरनेशनल चेस डे सेलिब्रेट करते हैं सिंस 1966 से। और इसके हेडक्वार्टर हैं, इस बॉडी के हेडक्वार्टर्स हैं लुसाने स्विट्ज़रलैंड, ठीक है? लुसाने स्विट्ज़रलैंड में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। तो नेक्स्ट खबर है गाइस, डिफेंस के रिलेटेड है। अभी क्या हुआ है कि डीआरडीओ ने एक नई मिसाइल लॉन्च की है सक्सेसफुली, जिसका नाम है आकाश एनजी, ठीक है? और सक्सेसफुली इसका टेस्ट कंप्लीट हो चुका है और ये एक सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है? आप सरफेस से एयर में जो भी आपके मतलब थ्रेट्स हैं उसको टारगेट कर सकते हैं इसको सरफेस से लॉन्च करके। तो ये सरफेस से एयर मिसाइल है जिसका नाम है आकाश एनजी और इसकी रेंज है सेवेंटी किलोमीटर्स।
और ये हाई मैन्यूवर हाई मैन्यूवरेबिलिटी प्रोवाइड करती है टू न्यूट्रलाइज एरियल थ्रेट्स। तो मैन्यूवरेबिलिटी होती है कि ये मतलब अपने पाथ से शिफ्ट होती रहती है थोड़ी बहुत, डिटेक्ट नहीं होती इतनी ईजिली या मतलब ट्रेस नहीं होती। तो इससे क्या होता है कि जो एरियल थ्रेट्स जो इसके सामने प्रेजेंट होते हैं उसको ये आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकती है, ठीक है, एलिमिनेट कर सकती है। और इसको बनाया था, ये डीआरडीओ की लैब है, defence research and development lab, जो हैदराबाद में बेस्ड है, ठीक है। तो मैंने रेंज दो बार लिख दिया है, तो इसकी रेंज है सेवेंटी किलोमीटर्स। तो डीआरडीओ ने एक और चीज़ अभी बनाई है जिसका नाम है M P A T G M, ठीक है। इसको अगर आप इकट्ठा बोलना चाहें तो तभी बोल सकते हैं, वरना ऐसे शॉर्ट फॉर्म इसके है M P A T G M, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म है man portable anti tank guided missile, ठीक है, कि एक मैन पोर्टेबल मतलब इंसान इसको उठा के कहीं भी कैरी कर सकते हैं easily, anti tank guided missile है। तो इसको डीआरडीओ ने अभी टेस्ट सक्सेसफुली टेस्ट किया है, ठीक है। और ये फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे मतलब वर्क करती है, काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेसी है इसकी, एक बार आप इसको फायर करके भूल सकते हैं, जो अपने हाईली एक्यूरेट है, ये अपने टारगेट को हीट करती है, तो उसका मतलब होता है फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल। तो नेक्स्ट बात करते हैं Maharashtra to issue educational certificate using blockchain technology. तो महाराष्ट्र अब जो उसकी स्टेट के एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स होंगे उनको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के थ्रू इशू करेगा, और ऐसा करने वाला ये भारत में पहला स्टेट होगा, ठीक है। नेक्स्ट खबर करते हैं, खबर डिस्कस कर लेते हैं। ये है आईसीसी, मतलब क्रिकेट से रिलेटेड है। तो आईसीसी में अभी तीन नए एसोसिएट मेंबर्स ऐड हुए हैं, तीन नई countries as associate members of ICC add हुई हैं, जिनका नाम है मंगोलिया, तजिकिस्तान और स्विट्ज़रलैंड, ठीक है। तो ये तीन नए एसोसिएट मेंबर बने हैं आईसीसी के। इससे अब टोटल मेंबर्स क्या कितने हो गए हैं आईसीसी के? 106 मेंबर्स हो चुके हैं, इंक्लूडिंग जिसमें से 94 उसके एसोसिएट मेंबर्स हैं, ठीक है। 106 मेंबर्स टोटल हैं और 94 एसोसिएट्स हैं। और आईसीसी की फुल फॉर्म वही है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, और इसके हेडक्वार्टर्स दुबई में है, ठीक है। तो नेक्स्ट खबर है कि आईओसी जो है Indian Oil Corporation, International Olympic Committee से इसको कंफ्यूज मत करना, तो इसका फुल फॉर्म है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। ये सेटअप करेगा first green hydrogen plant at Mathura, ठीक है। अपना first green hydrogen plant Mathura में ये सेटअप करेंगे, जहाँ पे ये ग्रीन हाइड्रोजन प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, पोल्यूशन फ्री हाइड्रोजन। तो ऐसा ये एक इंडिया में पहला प्लांट सेटअप होगा जो आईओसी सेटअप करेगी, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं स्टैंड अप इंडिया स्कीम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं गाइस। ये स्कीम लॉन्च की गई थी 2016 में, ठीक है, स्टैंड अप इंडिया स्कीम, और सेंटर ने इस स्कीम को अभी और एक्सटेंड किया है अप टू 2025 तक।
तो इस स्कीम में होता क्या है, इस स्कीम में गवर्नमेंट मतलब जो बैंक्स हैं वो लोन्स प्रोवाइड करते हैं to people belonging from S C community, S T community, या जो वुमेन बोरोवर्स हैं वो इसके अंडर लोन्स मतलब ले सकती हैं, ठीक है, for promoting entrepreneurship among them. तो उनको एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए गवर्नमेंट या बैंक्स उनको लोन्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये स्कीम 2016 में लॉन्च की गई थी सबसे पहले, और इसके अंदर जो लोन्स होते हैं ना वो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स प्रोवाइड करते हैं, और उस लोन्स की लिमिट है रुपीज़ टेन लाख से लेके वन करोड़ के बीच, ठीक है, फॉर प्रमोटिंग एंटरप्रेन्योरशिप। और ये लिमिट है दस लाख से लेके एक करोड़ के बीच लोन्स प्रोवाइड करता है। और कौन से बैंक्स करते हैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं, एक नई अपॉइंटमेंट हुई है, अराइल हेनरी प्राइम मिनिस्टर बने हैं हाइती के, ठीक है। हाइती बोलिए, हैती बोलिए, जैसे मर्जी आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। तो अराइल हेनरी नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं हाइती के। और एक और जो इम्पोर्टेंट मतलब अभी चेंज हुआ है, इन्होंने क्या हुआ है कि अभी ओलंपिक्स जो अभी आपको बताया टोक्यो में चल रहे हैं, तो उसके स्टार्ट होने से पहले उन्होंने जो मोटो था ना पहले ओलंपिक्स का, उसको थोड़ा चेंज करा है, उसमें मॉडिफिकेशन करी है। पहले होता था फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर, अभी इन्होंने इसमें एक नया वर्ड ऐड करा है जिसका, जिससे अभी मतलब नया मोटो बन गया है फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर, ठीक है। तो ये टुगेदर वर्ड इसमें नया ऐड करा गया है, तो ये पूछा जा सकता है गाइस, एफ कैट में तो स्पेशली पूछा जा सकता है, उसमें काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, तो ध्यान रखिएगा, ये मतलब अच्छे से याद करके जाइएगा कि फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर, ये अब नया मोटो है ओलंपिक्स का, ओलंपिक गेम्स का, ठीक है गाइस। तो आज के सेशन में इतना ही था, थैंक्स फॉर वॉचिंग, और सॉरी ये सब्सक्राइब आधा रह गया, तो मैं आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ यार कि प्लीज़ मतलब चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दो ज़्यादा से ज़्यादा, सब्सक्राइबर्स हमारे बढ़ नहीं रहे हैं, तो प्लीज़ लास्ट में ये बोलूँगा कि यार आपके लिए वीडियो लेके आते हैं, तो प्लीज़ चैनल को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा और सब्सक्राइब करिए। Thank you.